हेलो दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण एग्रीकल्चर से संबंधित टॉप टेन परीक्षा उपयोगी प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि आपके परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आप लोग बने रहिए पूरा वीडियो के साथ। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि वापनियन क्या है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो वापनियन मित्रों, इसका राइट ऑप्शन जो होगा इन चारों में से वो ऑप्शन नंबर ए सही है। ऑप्शन है बंद डिब्बों में फल संरक्षण करने का तरीका वापनियन कैनिंग है। मित्रों, अगर आप अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन बेल ऑन करते हुए। क्वेश्चन नंबर टू है, कौन परिसंरक्षण के काम नहीं आता है। ये चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। इसमें से एक ऑप्शन ऐसा है जो परिसंरक्षण के काम नहीं आता है, तो वो ऑप्शन कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है परिसंरक्षण के काम नहीं आता है। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री कि पत्ता गोभी कैबेज पार्ट का कौन सा भाग खाया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है पुष्पक्रम, वानस्पतिक कलिका, पत्तियां और फूल। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी वानस्पतिक कलिका। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ। उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने हरित क्रांति की शुरुआत की थी और हरित क्रांति में खाद्यान्नों के लिए जो है खाद्यान्न उत्पादन के लिए बढ़ावा मिला था, जिसमें मुख्य फसल आपका गेहूं और धान था। मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्षारीय मृदाओं में सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा है? ऑप्शन है जिप्सम, गंधक, पायराइट, चूना पत्थर।
तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट ऑप्शन है जिप्सम। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है कि जिप्सम रसायन का उपयोग करके क्षारीय मृदाओं में सुधार किया जाता है। जिप्सम का नाम क्या है मित्रों? तो जिप्सम का रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट और इसका सूत्र है सी ए एस ओ फोर। अब जिप्सम में कैल्शियम की मात्रा कितना होता है? तो 16 से 19 प्रतिशत। और सल्फर का कितना होता है? तो सल्फर का होता है 13 से 16 प्रतिशत। ये भी आप लोग याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सिक्स है कि कौन सा मृदा सुधारक सॉइल करेक्शन होता है? ऑप्शन है ammonium sulphate, rock phosphate, gypsum, DAP. तो मित्रों मृदा सुधारक जिप्सम है, बाकी ये तीनों खाद हैं जिनका हम फसलों में उपयोग करते हैं फसल उत्पादन अच्छा करने के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, बहुत ही महत्वपूर्ण, कि सेंट्रल टोबैको रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है आपका बी, राजमुंदरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, काली मिट्टी का रंग काला किसकी उपस्थिति के कारण होता है? ऑप्शन है कार्बनिक पदार्थ, ह्यूमस, टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट, योम ह्यूमस और ऑप्शन डी है गोबर की खाद। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है सी, टेटनीफेरस मैग्नेटाइट एवं ह्यूमस की उपस्थिति के कारण काली मिट्टी का काला रंग होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शन है खादर, बांगर, भावर या रेह। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है बांगर, बी ऑप्शन राइट है। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और लगभग सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि गेहूं का काला टिक रोग, ब्लैक टिक डिसीज किसके कारण होता है? ऑप्शन है फफूंदी, जीवाणु, विषाणु, एक्टिनोमाइसीज। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है ऑप्शन ए, फफूंदी के कारण होता है। तो ये रहे बहुत ही महत्वपूर्ण आपके परीक्षा उपयोगी प्रश्न। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।